आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम अलग और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता, जिसे हम कढ़ाई में ही घोलेंगे, कढ़ाई में ही बनाएँगे और ये बनकर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा यम्मी बनकर तैयार होता है। बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आएगा और गर्मियों में खाने के लिए बहुत ही मज़ेदार है। आप इसे चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर शाम के लिए भी बना सकते हैं। तो चलिए हम रेसिपी शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, वीडियो आपको पूरा वॉच करना है और अगर आपको ये नाश्ता पसंद आता है तो वीडियो को लाइक भी करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो सबसे पहले एक बड़ी सी कढ़ाई ले लीजिए दोस्तों और उसमें डाल दीजिए एक कटोरी सूजी। सारा मेज़रमेंट हमें इसी कटोरी से करना है तो आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिए और उसी से सारी चीज़ें आपको लेनी है। अब डाल दीजिए इसमें एक कटोरी बेसन। जितना आपने सूजी लिया है उतना ही बेसन डालना है और उतनी ही मात्रा में आपको डालना है दही, मतलब एक कटोरी बेसन, एक कटोरी सूजी और एक कटोरी दही। दही हल्का फुल्का सा खट्टा लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश दही भी चलेगा। अब उसी कटोरी से मैंने डाल दिया है इसमें एक कटोरी पानी और अब सूजी, बेसन, दही और पानी को अच्छे से हमें मिक्स करना है। कुछ इस तरह से देखिए, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। रेसिपी आप जब भी बनाकर तैयार करेंगे ना तो सच में कम पड़ने वाली है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। और अब देखिए, अब हम इसमें पानी ऐड करते हैं तो उसी सेम कटोरी से मैं इसमें तीन कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ। तो जिस बर्तन से भी आप सूजी, बेसन और दही का मेज़रमेंट लेंगे उसी कटोरी से आपको इसमें चार कटोरी पानी डाल देने हैं। और देखिए, मैंने अच्छे से पानी के साथ में इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है और ये एकदम पतला सा घोल बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी बेसन या सूजी की गांठें नहीं है, तो कुछ इस तरह से आपको घोल बनाना है। अब हम इसमें सब्जियां डालेंगे तो आधा कप डाल दीजिए इसमें पत्ता गोभी, एक बड़ी शिमला मिर्ची बारीक कट करके, एक बड़ी प्याज बारीक कट करके डालना है, आधी गाजर ली है जिसे बारीक कट कर लिया है और दो हरी मिर्ची ली है, इन्हें एकदम बारीक कट कर लिया है। उबली हुई मटर डाल देंगे थोड़ी सी और इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, हींग, चिली फ्लेक्स, काली मिर्च का पाउडर, सौंफ, थोड़ा सा गरम मसाला, नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, चाट मसाला डाल देंगे थोड़ा सा और थोड़ी सी डाल देंगे इसमें हल्दी ताकि इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मैं इसमें हरा धनिया डालना भूल गई, मैंने साइड में रख तो लिया था लेकिन मैं इसमें ऐड नहीं कर पाई। लेकिन आप हरा धनिया डालना बिल्कुल मत भूलना, इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ज़रूर डालना ताकि इसका जो लुक आता है ना वो और भी अच्छा लगता है। और अगर हरा धनिया ना हो तो आप मेरी तरह बिना धनिया के भी बना सकते हैं। अब ये जो घोल है मुझे हल्का सा गाढ़ा लग रहा था तो मैंने एक कटोरी पानी और डाल दिया है और अभी तक हम इसमें टोटल पाँच कटोरी पानी डाल चुके हैं। बस इतना ही पानी डालना है, अब नहीं डालेंगे।
अब इस घोल को मैंने चढ़ा दिया है इंडक्शन पर या गैस पर चढ़ा दीजिए और एकदम धीमी आंच पर हमें इसको गाढ़ा होने तक अच्छे से पकाना है। तो शुरू में इसको अच्छे से आपको चलाना है। देखिए इस तरह से ये गाढ़ा भी होने लगा है। सिर्फ दो से तीन मिनट में ये गाढ़ा होने लगता है और टोटल पाँच मिनट का समय लगता है और ये बहुत ही अच्छे से थिक हो जाता है। सूजी अच्छे से फूल जाती है और बेसन भी अच्छे से फूल जाता है। बस इतना आपको ध्यान रखना है कि लगातार आपको इसे चलाते रहना है, नहीं तो ये तले में जल सकता है। और बस इस तरह से ये बैटर गाढ़ा होने तक हमें अच्छे से पका लेना है। अब देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक बड़ी सी प्लेट ली है, इसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। और अब जो मिक्सचर हमने बनाकर तैयार किया है सब्जियों का, बेसन और सूजी का, वो सारा मिक्सचर हम इस प्लेट में डाल देंगे। जितना आता है उतना ही डालना है, पूरा ऊपर तक नहीं भरना है। और अब जैसे हम बर्फ़ी सेट करते हैं ना, कुछ उसी तरह से हमें इस बैटर को भी अच्छे से सेट करना है। तो देखिए मैंने दो बड़े चम्मच बैटर थाली में डाला और अब जो मैंने चम्मच ली है उसमें ऑयल लगा लिया है थोड़ा सा। और अब इस चम्मच से हम ये सारे बैटर को सेट कर देंगे। जैसे हम बर्फ़ी को सेट करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हमें ये इस बैटर को भी सेट करना है। और चम्मच जब चिपकने लगे बैटर से तो आप उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और ऐसी तरह से जैसे मैं कर रही हूँ बैटर को अच्छे से सेट कर कर दीजिए। देखिए कितना चिकना हो गया है ना, कुछ इस तरह से ही हमें बैटर को सेट करना है। ये एक प्लेट तैयार हो गई है और इसी तरह से मैंने ये दूसरी प्लेट भी तैयार कर ली है। ये देखिए अच्छे से चिकना मैंने सेट कर लिया है। अब पाँच मिनट के बाद देखिए तो ये बैटर जो है ठंडा हो गया है और अच्छे से सेट भी हो गया है। पाँच से सात मिनट का समय लगता है, इससे ज़्यादा नहीं। और जैसे ही आपको लगे कि अच्छे से सेट हो चुका है, उंगली से नहीं चिपक रहा है, तब हम इसके पीसेस कट करेंगे। और आप इसमें शाइन देख रहे हैं क्योंकि हमने चम्मच में हल्का सा ऑयल लगाया था, इस वजह से हल्की सी शाइन भी आ गई है। तो देखिए अब मैंने एक नाइफ़ ले लिया है और उससे हम इसको अच्छे से कट करेंगे। और आपको जितने बड़े पीसेस कट करने हैं या जिस आकार में आपको कट करना है, आप अपनी मर्ज़ी से, अपनी पसंद से कर सकते हैं। मैं इनको हल्का हल्का सा लंबा ही कट करूँगी, जैसे बर्फ़ी होती है ना, उससे थोड़ा सा बड़ा। आप इन्हें गोल भी कट कर सकते हैं, ट्रायंगल भी कट कर सकते हैं और मेरी तरह इस आयताकार आकार में भी कट कर सकते हैं। तो देखिए चाकू से कितने आराम से ये कट हो जाता है, जैसे बर्फ़ी निकलती है ना, बिल्कुल वैसे ही इसके पीसेस भी निकल कर तैयार होंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आपका सपोर्ट मुझे ज़रूर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए मैंने एक पीस निकाल लिया है, जैसे बर्फ़ी का पीस निकलता है बिल्कुल वैसे ही इसके पीसेस निकल कर आ रहे हैं।
ये देखिए, मैंने इसको हल्का सा लंबा रखा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है ये। और नीचे से स्टीम रहती है, इस वजह से नीचे का कलर लाइट होता है और ऊपर से ड्राई हो जाता है तो ऊपर का कलर हल्का सा डार्क हो जाता है। तो बस इस तरह से हमें ये पीसेस तैयार कर लेने हैं। अब मैंने एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम करने रख दिया था, लगभग दो बड़े चम्मच, और ये पीसेस मैं इस पैन में डाल दूँगी। ऑयल को आपको बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। जब ऑयल मीडियम गर्म हो जाए तो इसके पीसेस आप ऑयल में डाल दीजिए और उन्हें अच्छे से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लीजिए। आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं और सेलो फ्राई कर सकते हैं जैसे मैं कर रही हूँ, और चाहें तो नॉन स्टिक तवे पर हल्का सा तेल लगाकर इन्हें दोनों तरफ से सेक सकते हैं। तो जैसे भी आपको पसंद है आप वैसे इन्हें बना सकते हैं। और देखिए बढ़िया सा गोल्डन कलर आ गया है। दिखने में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, साथ ही खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ज़रूर से एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। ये देखिए अब दूसरा बैच भी मैंने इसी तरह से फ्राई कर लिया है। हल्का सा गोल्डन कलर आ जाता है, ये क्रिस्पी हो जाते हैं दोनों तरफ से, अंदर से सॉफ्ट होते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो देखिए ऑयल में से मैंने इन्हें निकाल लिया है। हल्का सा ऑयल मैंने डाला था पेन में और ये देखिए इनका कितना बढ़िया कलर आया है दोस्तों। तो आप इन्हें टमाटो केचप के साथ खा सकते हैं या फिर हरी चटनी के साथ भी इन्हें ले बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगते हैं ये और दिखने में जितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं खाने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आई हो वीडियो तो इसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करना ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले देख सकें। ये देखिए आप कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, ऊपर से क्रिस्पी है। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.